इसार उंट के मुँँ में जीरा, हम उमीद कर रहे थे 8 से 10 हजार पदों पे स्कूल व्याख्याता की भरती आएगी और ये मात्र 2202 पदों पे भरती आई है, क्या 2202 पदों की अकोडिक, क्या आप प्रिप्रेशन करें, कैसे करें, एक अजीब सा डर लग रहा है, क्या होगा, कैसे होगा, आज कि इस वीडियो के माध्यम से, परियास करूँगा कि आपके जितनी भी तनाव है, उसको कम करने का, और बड़े विवस्तित तरीके से इसको शुनिएगा, और जो चीजे मैं बोल रहा हूं, उसको फोलो कीजिएगा, देखिए, सेलेक्शन के लिए सबसे इ अभी डिपीसी हुई नहीं है, नौंबर में डिपीसी होगी, उसके बाद लगबग 18,000 के आसपास पद खाली हो जाएंगे, और निश्चित रूप से हो सकता है, मुझे जो लग रहा है, इस विज्ज्यापन में पदो की संख्या, जो ये लाइन इहां पे लिखी हुई है, पदों में कम या वर्धी की जा सकती है, तो कमी का तो चांसे नहीं है, ग्रोथ, यानि मुझे लग रहा है, कि अभी उपचुनाव की वज़स है, इन्होंने जल्दी से, जैसे कल मैंने इन्फर्मेशन डाली थी, उपेंजी की, कि बाइस सो पदों की आर्पेस्ची को अभे इरतना भेजी गई है, तो एक कहीन कहीं उपचुनावाला हो सकता है, और ये बाइस सो पद वो पद हैं, जो ओलेडी पहले से इनकी वितिवाग से स्विकर्ती मिल चुकी थी, इन्होंने जारी कर दिया, आप ये कर सकते हैं, में भी, कि इसमें पदों की वर्धी की जा सकती है, या हो सकता है कि एक, दो, तीन मेने बाद नया विग्यापन आ जाए, स्कूल व्याख्याता के पद बहुत लंबे समय तक खाली नहीं रह सकते हैं, क्योंकि मैंने पहले भी बोला है, स्कूल एजुकेशन में दे सबसे इंपॉर्टन पद है, तो आरपेस स्कूल लेक्च उक्षिक है, सर दो झाल, वदो ढॉन क्योंकि मैंने पहले ऊच güvý क्योंकि मैंतों कि एँखई ब चिर विग्या विर समय प्र firma में चंगरने लेक्चाो.